नमस्कार आप देख रहे हैं स्यामी मैन्पुरी और मैं हूँ आपके साथ स्याम की पूर्यादा टेक्तर से गिरने के बाद रोटा वेटर की चपेट में आया किशोर मौथ थाना ओचा चेतर के गाउं नगला आंदरा में विगटना रील बनाने के दोरन हाथ सा होने की चर्चा मैनपुरी के थाना ओचा चेतर के गाउं नगला आंदरा में शुक्रबार की शाम खेत की जुताई करने के दोराने किशोर की किशी तरह रोटा वेटर की चपेट में आ गया हाज से में किशोर की घटना इस्तल पर ही मौत हो गई जानकारी होने के बाद घर में चीक पुकार मच गई थाना ओचा चेतर के गाउं आदरा निवाशी हरपाल सिंग का पुत प्रसांट कुमाई सोरे वर्षी शुक्रबार की शाम गाउं निवाशी उमेस्ते खेत की रोटा वेटर से जुताई हो रही थी करीब 6 बजे होए किसी तरह से टेक्टर से नीचे आगेरा टेक्टर का पईया उसके उपर से गुजर गया और पीछे लगे रोटा वेटर की चपेट में आकर उसकी मौके पर ही मौत हो गई प्रसांत की चीक पुकार सुनकर आसपाथ खेस पर ताम कर रहे ग्रामीड एकत्रत हो गए हाथ साय की जानकारी मिलने के बाद रोते बिलगते परजन घटना इस्थल पर आ गई मौत प्रसांत कुमार का शव परिजन घर पर ले गई शनवार कीशु में गमगीन माहूल में अन्तिम शंसकार कर दिया गया परिजन की ओर से घटना के शंबंद में थाना पुलिश को कोई भी शूचना नहीं दी गई है वही ग्रामिनों की अगर माने तो रील बनाने के दौरान हाथ से की गाउं में चर्चा हो रही है घटना को लेकर परिजन कुछ भी बोलने को तयार नहीं है वही परिजनों के दौरा शव का बिना पोश्ट मार्टम कराई शनवार को अन्तिम संसकार कर दिया गया वही कुछ वही ग्रामिनों में चर्चा हो रही है कि खेट जोतने के दौरान प्रसांत रील बनाने के लिए नीचे उत्रा था उशी शमय हाथ से का शिकार हो गया हाला कि इश्वारे में कोई भी खुल कर बोलने को तयार नहीं है प्रिये दर्फ को अपने आज पास की ख़बरों को सबसे पहले देखने के लिए श्यामनीज मेंपुरी चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक जरूर करें खन्यवाद कर दो